ऑल राइट गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? एंड गाइस यार आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसी डिटेल्स की जिसे आप बिल्कुल भी season 3 ऑफ demon slayer जो आने वाला है 9 अप्रैल को उसमें बिल्कुल मिस नहीं कर सकते हो। इनफैक्ट आई थिंक मैं ये कहूँगा कि अ, ये जो पांच चीज़ें हैं गाइस इन पे जो है आप बहुत जो है ज़्यादा फोकस रखना, बिकॉज ये जो पांच चीज़ें हैं ये काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है। तो वो पांच चीज़ें क्या हैं? Well, starting off with the upper rank moons. Now अभी तक गाइज हम लोगों ने जो है आकाजा को देखा है, ग्योतारो और डाकी को देखा है जो कि मर चुके हैं, लेकिन आपको याद होगा कि पिछले सीजन के एंड में अपर मून मीटिंग जो है बुलाई गई थी, जिसे हम लोग ऑफकोर्स इस सीजन में देखेंगे। सो गाइज जो अपर रैंक्स हैं they are the real deal. Muzan के बारे में सबको पता है, but upper ranks are the one that makes this entire demon lineup so scary. ये जो अपर रैंक्स है गाइज ये season 3 में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, specially upper rank 1, upper rank 2 and of course upper rank 3 Akaza. But yeah guys upper ranks जो है काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। I would say even though like Muzan जो है मेन बॉस है, अपर रैंक्स जो है वो जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे throughout the series and rest of the upcoming seasons. So make sure you pay special attention to upper ranks, don't miss that. Now दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जिसके बारे में बात करना चाहूंगा गाइज वो है demon slayer मार्क। नाउ जो मांगा रीडर्स हैं उन्हें पता है demon slayer मार्क क्या है। इनफैक्ट अगर आप एनीमे ओनली भी हैं आपने देखा होगा कि पिछले सीजन में टांजिरो फाइनली ग्योतारो को मारते वक्त, उसका गला काटते वक्त उसका जो मार्क होता है वो एक तरीके से थोड़ा हाईलाइट होता है। ये जो मार्क है गाइस ये काफी स्पेशल है। नाउ ये स्पेशल क्यों है इसकी स्टोरी तो आपको आगे जाके पता लगी जाएगी, लेकिन गाइस ये जो मार्क है ये काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है एंड ना ही सिर्फ टांजिरो के लिए लेकिन अपकमिंग हाशिरास के लिए भी। सो uh, ये जो मार्क है गाइस इसको आप बिल्कुल मिस मत करना। In fact I think upcoming season में जो है आपको थोड़ा बहुत शायद इसके बारे में बताएंगे। So make sure you pay attention because even जो फाइनल सीजन्स होंगे उसमें ये जो मार्क है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा throughout the story. Now the third thing that I want to talk about is this character जिसको सीजन 2 में हल्का सा दिखाया था एंड मैं अभी नाम रिवील नहीं करूंगा because that would be a big spoiler, बहुत बड़ा स्पॉइलर होगा। बट यस गाइज ये जो कैरेक्टर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पावरफुल है, बहुत ही स्ट्रांग है। आप लोगों को आप लोगों ने सीजन 2 में देख ही लिया होगा जब यू नो डाकी जो है डरने लगी थी एंड उसने यू नो ये वो, वो कहती है कि uh, ये तो मुजान समा की मेमोरी है and he is the one who is scared. So ये जो गाइस कैरेक्टर ये काफ़ी स्ट्रांग है, काफ़ी पावरफुल है एंड uh, आपको जो है इसको देखने को मौका मिलेगा season 3 में if I am not wrong. And ये जो कैरेक्टर है गाइस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। In fact I think upcoming season में जो है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है uh, होने वाला है। So pay attention to this character and I can't wait कि जब लोगों के रिएक्शन आएंगे इस कैरेक्टर को लेकर में, it's going to be amazing. बहुत लोग बोल रहे थे कि ये जो है टांजिरो का पापा है, टांजिरो का दादा है या ग्रेट ग्रैंड फादर है, एंसेस्टर है।
लाइक बहुत सारी थ्योरीज हैं। So I will not spoil any for anyone, but yeah guys pay attention to this character and it's going to be amazing. ये जो कैरेक्टर है अपकमिंग सीजन में आएगा उसके आगे के सीजन में भी आएगा। So it's going to be epic once you guys you know see him in action. जो चौथा इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस जिसके बारे में मैं बोलना चाहूँगा वो है दी हाशिराज। नाउ इस सीजन में जो है हमें मित्सुरी देखने को मिलेगी एंड म्यूचिरो भी जो है आने वाला है। एंड गाइस ये जो दो हाशिरा इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। नाउ ये बचेंगे कि मरेंगे ये तो आपको season 3 में पता लग ही जाएगा। I think it's going to be really important, so pay attention to these Hashiras guys, because Rengoku या फिर टेंजन जो था, they as a Hashira they were like really good. And ये जो अपकमिंग season 3 में जो हाशिरा होंगे, ये दोनों जो हाशिरा हैं Mitsuri and Muichiro, they are going to experience lot of things जो टेंजन और योर रेनगोकू ने एक्सपीरियंस नहीं किया था। So pay attention to the new Hashiras as well, Mitsuri and Muichiro. Final thing that I want you guys to pay attention, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है season 3 में, वो है हमारी नेजुको। एंड नेजुको जो है guys, there is going to be lot of changes. आपने सीजन 2 में भी देखा होगा वो जो है डीमन फॉर्म में आ चुकी थी and she was scary. And season 3 में भी जो है गाइस बहुत से चेंजेस आने वाले हैं नेजुको में। She is gonna be you know like बहुत सी चीज़ होने वाली। मैं स्पॉइलर नहीं देना चाहता इस वीडियो में, but guys pay attention to Nezuko and बहुत से चेंजेस जो है आपको देखने को मिलेंगे नेजुको के अंदर। सो ये जो पांच चीज़ें हैं गाइस ये season 3 में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो इन पांच चीज़ों पे जो है आप एक्स्ट्रा फोकस रखना। season 3 जो है 9 अप्रैल को रिलीज होने वाला है एंड मूवी भी रिलीज होने वाली है 17 मार्च को। मैं सोच रहा था कि एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं उस चीज़ को लेकर मैं, but then I was like you know it just बहुत से लोग इसको कवर करेंगे। सो प्लीज मूवी देखना अगर आपके थिएटर में रिलीज होती है। एंड ऑफकोर्स 9 अप्रैल को तो खैर सीजन आ ही रहा है, so we going to talk about that as well. Thank you once again guys so much for watching. आप लोगों के क्या ओपिनियन है let me know in the comments and I will catch you guys in my next one. Take care.